आज डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोड़ों खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ का मान बताना है कब जब इलेक्ट्रोन की कुलूर्जा माइनस 3.4 इलेक्ट्रोन बोल्ट है अब यहां से देखें कि इलेक्ट्रोन हमारा इस कच्छा में रखा गया है जहां पर उसकी कुलूर्जा माइनस 3.4 इलेक्ट्रोन बोल्ट है हम मालेते दो कच्छा बनाएं ये हमारी कौन सी कच्छा है ये न बराबर पहली कच्छा ठीक ये हमारा ये न बराबर दूसरी कच्छा है हम इन दोनों कच्छा में चेक करेंगे कि इलेक्टॉन की कुलूर्जा कितनी होगी तो हमें पता चलेगा इलेक्टॉन किस कच्छा में रखा होगा अभी हमें ये नहीं पता है कि इलेक्टॉन हमारा पहली कच्छा में है दूसरी कच्छा में है या फिर तीसरी कच्छा में है ह हमें बस इतना पता है कि एलेक्ट्रॉन जहां पे भी है उसकी कुल उर्जा माइनस 3.4 एलेक्ट्रॉन बोल्ट है। क्वेशन में क्या दिया है हाइड्रोजन प्रमाड की प्रथम उत्तेजित अवस्था। यहां से एक चीज हमें गिवन है कि एलेक्ट्रॉन अभी कहाँ पे है प्रथम उत्तेजित अवस्था। अब इस अवस्था में इलेक्ट्रॉन की हमें क्या-क्या निकालना है गति जूर्जा यो इस्तिति जूर्जा का मान निकालना है। मतलब इस अवस्था में हमें गति जूर्जा और इस्तिति जूर्जा निकाल लिए हैं। तो उसको हम कहते हैं, दूसरी कच्छा में होगा, और इस कच्छा में इसकी जो उर्जा हो जाएगी E2, किसी कच्छा में जो उर्जा का सूत्र होता है, कुल उर्जा का, क्या होता है? इसका मान हो जाएगा, तो दूसरी कच्छा में जो उर्जा हो जाएगी, यहां से उसको निकाल सकते हैं, E2 बराबर माइनस तेरा दस्मलो छे बटे, यहनी की जगह पर क्या पूट कर देंगे? 2, 4, और इसका मान हो जाएगा हमारे पास, माइनस तीन दस्मलो छार इलेक्ट्रॉन बोल्ट, दूसरी कच्छा में इलेक्ट्रॉन हमारा जो रख़ा है, उसकी कुल उर्जा कितनी हो जाएगी? माइनस तीन दस्मलो छार इलेक्ट्रॉन बोल्ट, या फिर इसको ऐसे बोल सकते हैं, जब इलेक्ट्रॉन अपनी प्रत्थम उत्तेजी तवस्था में होगा, तो उसके पास कुल उर्जा कितनी होगी माइनस 3.4 electron volt तो इसकी उर्जा यहाँ पे देखें E2 बराबर इस electron की हो जाएगी माइनस 3.4 electron volt जो की हमें question में given है ठीक इसको हम कैसे निकाल सकते हैं यहाँ पे हमने prove कर दिया अब यहाँ पे हमें क्या बतानी थी माइनस 3.4 electron volt माइनस पहले से एक यहाँ पे माइनस 3.4 electron volt तो गतिज उर्जा आसानी से हमारे पास आ गई गतिज उर्जा बराबर 3.4 electron volt कब जब electron अपनी प्रथम उत्तेजी तवस्था में होगा तो उसकी गतिज उर्जा कितनी हो जाएगी 3.4 electron volt और हमेशा याद रखिए जो गतिज उर्जा होती है कुल उर्जा का हमारा रिडात्मक होता है कुल उर्जा इस कच्छा में कितनी है रिडात्मक माइनस 3.4 electron volt गतिज उर्जा क्या हो जाएगी यहां पे देखें कटिज उर्जा बराबर रिडात्मक कुलूर्जा के यह हमारा सूत्र होता है तो कुलूर्जा हमेशा किसी कच्छा में क्या रहती है रिडात्मक तो एक रिड पहले से रहता एक रिडात्मक तो मतलब गति जूर्जा हमारी धनात्मक हो जाती है जो कि यहां से हम देख पा रहा है तो एक आंसर हमारा ये हो गया इस्थिती जूर्जा क्या होता है इस्थिती जूर्जा हमारा कुलूर्जा का डबल होता है अगर हम दूसरी कच्छा की बात करें यहाँ पर इस्थिती जूर्जा हमारी किसकी होगी कुलूर्जा के डबल हो जाएगी कुलूर्जा क्या है E2 उसका डबल कर देंगे तो हमें इस्थिती जूर्जा मिल जाएगी E2 बराबर हो जाएगा हमारे पास इस्थिती जूर्जा दो गुड़े E2 का मान कितना है माइनस 3.4 इलेक्ट्रॉन बोल्ड E2 क्या है जब electron हमारा इस दूसरी कच्छा में रखा होगा तो इसकी कुलूर्जा अब हमें बता है कि कुलूर्जा किसका समयशन होता है गति जूर्जा प्लस इस्थिती जूर्जा का 6.8 electron volt तो इस्तिती जूर्जा अभी भी हमारी रिडात्मक है लेकिन कुल उर्जा की दुगना हो जाती है और गती जूर्जा हमारी धनात्मक रहती है और किसके बराबर रहती है जितना हमारी कुल उर्जा होती है कुल उर्जा कितनी थी? माइनस 3.4 बॉल्ट तो यहाँ देखें गती जूर्जा बराबर हो जाएगा प्लस 3.4 एलेक्टॉन बॉल्ट और इस्थिती जूर्जा क्या हो जाएगा उसको केटू लिखेंगे यहाँ पियूटू बराबर आजाएगा हमारे पास ये दोनों हमारे इस question के answer हो जाएंगे Thank you